मेरे कानों में रस्यूं ही बोला करो मैं समस्ती हूँ उल्दू में बोला करो अपनी सक्याँ को छोड़ा तुमारे लिए साथ मेरा कभी तुम न छोड़ा करो साथ मेरा कभी तुम न छोड़ा करो दिल अगर तूट जाए जुड़ेगा नहीं बात करने से पहले ही सोचा करो बत गुमानी कभी दिल में लाए जो तुम चैन से जी न पाओगे समझा करो मुझको पाला है अम्माने गुल की तरह अपने कदमों में मुझको न मसला करो दिय है दावलत खुदाने ये सच है मगर आजमाता है देकर वो समझा करो मैं बड़ी शान से जी रही हूँ यहाँ मैं बड़ी शान से जी रही हूँ यहाँ ऐसी महिफिल में तुम यू नरुस्वा करो जो भी करना है और कीजिये शौक से सब्रमहिरू का न आजमाया करो तुम्हारी यादों के जबजख में भरने लगते हैं फिर किसी बहाने हम तुम्हें याद करने लगते हैं तुम हो आपताब मैं हूँ किरन या फिर अंधेरी रात में जलती श्रमा हूँ मैं या फिर तूफा में बुछता दिया हूँ मैं इसी कर्ब में सारे अर्मान जलने लगते हैं तुम्हारी याद के जबजख में भरने लगते हैं फिर किसी बहाने हम तुम्हें याद करने लगते हैं ये जो एहसास दिया है तुमने सिद्दत से चाहे जाने का ये जो एहसास दिया है तुमने सिद्दत से चाहे जाने का इसी एहसास की हसरत में हम जीते मरते हैं तुम्हारी याद की जब जख में भरने लगते हैं फिर किसी बहाने हम तुम्हें याद करने लगते हैं के फूलों ने काटों को जखमी किया मेरे दिल पे दस्तक पे दस्तक हुई जो दर्वाजा खोला तो हुई ही न था हसी आ गई उनको इस बात पर के जिस बात पर मैं हुई थी खफा जो बाबुल के आंगन से डोली उठी तो आँखों का सावन भरसता रहा काफी हुई जमान में तनिहाई से रुस्तवा मेरे करीब आओ रिफाकत मुझे दे दो बातल नहीं है वसल के सितत की धूप है प्यासी खड़ी हुई हूँ महबत मुझे दे दो खुशबू है जिसमें गुजर दिनों की बसी हुई वो सीदा काफ़ों की अबारत मुझे दे दो चोटी सी शरारत की अजाज़त मुझे दे दो चोटी सी सरारत की अजाज़त मुझे दे दो असलाम आलेकुम और रहमत ल्लाहिव बरकातों नाजरीन मैं मुहमद नासीर जज़बाती इंडी से मैं शुक्रियादा करता हूँ जाफर कलादी साहब का और उनके चैनल विजापुर इंफो का उन्होंने बहतरीन प्रोग्राम शुरू किया है मुझे अनलाइन मुझे नाम पर मैं शुर यादा करता हूँ मुझे फिर एक मरतबा अपने जख़बातों को पेश करने का मौका दिया तो आईए चंद शेर आपके खिदमत में आजिर करूँ कि मुझे उससे वो महबत ही अलग है मुझे उससे वो महबत ही अलग है मा की बनाई रोटी की लज़द ही अलग है मा की बनाई रोटी की लज़द ही अलग है बहुत बहुत शुक्रिया हजरात आईए और चंद शेर आपके खिदमत में अर्ज़ करूँ कभी दिल कभी धड़कन हुआ करता था मैं भी किसी के जहन में हुआ करता था शम्मा को परवाना अब मिलता ही नहीं बुझ गया वो चराग जो रोशन हुआ करता था घर छोड़ गई है मा जब से उजड़ गया है घर छोड़ गई है मा जब से उजड़ गया है खुशियों का जो सहन हुआ करता था आईए हजरात गजल का एक मतला और चंद शेर आपके खिदमत में पेश कर रहा हूं के तेरे नज़रों के तीर ने घायल कर दिया मुझे तेरे नज़रों के तीर ने घायल कर दिया मुझे मैं अच्छा था तेरी अदाउं ने पागल कर दिया मुझे तेरा चहरा है एक गुलाब की मानिंद लेकिन तेरे अखलाक ने तेरा कायल कर दिया मुझे मैं किस्सा था कोई मजलुमों का मुखतर कभी मैं किस्सा था कोई मजलुमों का मुखतर कभी किसी जालिम ने अब तवील कर दिया मुझे किसी जालिम ने अब तवील कर दिया मुझे अस्स्साराम आलेकुम नाजरे नाजरे, मैं अब्धू नैकोडी कुछ गदलों के चंद अशार ले हाजिर हो मतलब पेशे खिदमत है मुनाज़ा हो एक दर्द एक कसक मेरे दिल में जिगर में है मंजर तरी जिदाई का अब तक नजर में है मंजर तरी जिदाई का अब तक नजर में है बाऑदी थी जो निशानी मحबत के नाम से उडोर जोलती हुई अब तक शजर में है मुझसे भिचड़ते ही जिसे मंजिल भी मिल गई मुझसे बिचडते ही जिसे मन्जिल भी मिल गई अब तक उसे ही ढूंडता दिलिये सफर में है रिशे बतुरे खास के जिसमें सवार होके सफर जिस्त का किया मालूम अब हुआ वो सफीना भवर में है मालूम अब हुआ वो सफीना भवर में है और शेरिया खिर देखेगा कि मौलाना पारसाई का दावाना कीजिए उनसर गुनाह करने का हर एक बशर में है उनसर गुनाह करने का हर एक बशर में है और एक मतला और चन शार जूं कहा कि तू मुझे इस कदर भी पराया ना कर तू मुझे इस कदर भी पराया ना कर मुस्कुरा कर गमों को छुपाया ना कर उंगलियां तीन उठती हैं तेरी तरफ उंगलियां तीन उठती हैं तेरी तरफ दूसरों पर तू उंगलियां उठाया ना कर जानता हूं मैं तेरी सभी साजिशें तूने पैतरे आजमाया ना कर तूने पैतरे आजमाया ना कर मैं पशेमा हूं अपने गुनाहों से खुद तू सर्याम दर्पन दिखाया ना कर दोस्तों ने बनाया मुझे संग दिल तू जमाने पे कहमत लगाया ना कर रशेरे अखिर बतोरे खास मुराइजा होके आग की जद में घर तेरा भी आएगा घर किसी जवर का तुम चराया ना कर फिर से खुशियां आएंगे ना भाई शेहर गली खुल जाएंगे ना भाई फिर से खुशियां आएंगे ना भाई शेहर गली खुल जाएंगे ना भाई कोरोना का खौफ है जग में घर में रहेंगे तो बच जाएंगे ना भाई फिर से खुशियां आएंगे ना भाई अब थोड़ा सा सबर करेंगे कोरोना से थोड़ा डरेंगे घर में रहेंगे उससे बचेंगे और घर में रहेंगे तो बच जाएंगे ना भाई फिर से खुशियां आएंगे ना भाई शेहर गली खुल जाएंगे ना भाई झाल झाल